राधे राधे दोस्तों दोस्तों मेरे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। बंधुओं, मेरी प्यारी माताओं, भाई बहनों, आपको मेरा बहुत बहुत नमस्कार। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम कार्तिक मास महात्म का बारहवां अध्याय सुनेंगे। यह कथा सुनने से पुण्य एवं शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, कथा सुनने के बाद यदि मेरे YouTube channel पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। कमेंट में राधे राधे या ओम नमो भगवते वासुदेवाय ज़रूर से लिखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं कार्तिक मास महत्तम का बारहवां अध्याय। सुख भोगे जो कथा सुने सहित विश्वास, बारहवां अध्याय लिखे कमल यह दास। नारद जी ने कहा, जब इंद्रादिक देवता वहाँ से भय कंपित होकर भागते भागते वैकुंठ में विष्णु जी के पास पहुँचे। देवताओं ने अपनी रक्षा के लिए उनकी स्तुति की। देवताओं की उस दीन वाणी को सुनकर करुणा सागर भगवान विष्णु ने उनसे कहा कि हे देवताओं, तुम भय को त्याग दो, मैं युद्ध में शीघ्र ही जालंधर को देखूँगा। ऐसा कहते ही भगवान गरुड़ पर जा बैठे। तब समुद्र तन्या लक्ष्मी जी ने कहा कि हे नाथ, यदि मैं सर्वदा आपकी प्रिया और भक्ता हूँ तो मेरा भाई आप द्वारा युद्ध में नहीं मारा जाना चाहिए। इस पर विष्णु जी ने कहा, अच्छा, यदि तुम्हारी ऐसी ही प्रीत है तो मैं अपने हाथों से नहीं मारूँगा, परंतु युद्ध में अवश्य जाऊँगा, क्योंकि देवताओं ने मेरी बड़ी स्तुति की है। ऐसा कह भगवान विष्णु युद्ध के उस स्थान में जा पहुँचे जहाँ जलंधर विद्यमान था। जलंधर और विष्णु का घोर युद्ध हुआ। विष्णु के तेज से कंपित देवता सिंहनाद करने लगे। फिर तो अरुण के अनुज गरुड़ के पंखों की प्रबल वायु से पीड़ित हो दैत्य इस प्रकार घूमने लगे जैसे आंधी से बादल आकाश में घूमते हुए। तब अपने वीर दैत्यों को पीड़ित होते हुए देखकर जालंधर ने क्रुद्ध हो विष्णु जी के उद्धत वचन कहकर उन पर कठोर आक्रमण किया।
ये थी कार्तिक मास महात्म का बारहवां अध्याय समाप्त हुआ। बोलो विष्णु भगवान की जय। बंधुओं, मेरी प्यारी माताओं, बहनों, भाइयों, विष्णु भक्तों, श्री हरि की कृपा आप और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इसी कामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।